नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका FriendsPreparation YouTube चैनल पर। इस चैनल पर मैं लेके आता हूं रोजाना एजुकेशनल वीडियो। आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे करंट अफेयर General Studies के वे सारे क्वेश्चन जो कि आपसे पूछे जा सकते हैं किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में। अगर आप PREPARATION कर रहे हैं UPSCPrelims2021 या फिर किसी भी स्टेट का PCS एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाली है। इस वीडियो को आप यूटिलाइज करिए प्रैक्टिस के रूप में और चेक करिए कि आपका PREPARATION का क्या लेवल चल रहा है। क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए और एंड में कमेंट करके जरूर बताइए कि आपने कितने क्वेश्चन के आंसर सही किए। और साथ ही साथ इस वीडियो के एंड में मैं कुछ क्वेश्चन और भी आपसे पूछने वाला हूँ कुछ टॉपिक से रिलेटेड, तो जो आप ध्यान से सुनेंगे तो उसके आंसर दे पाएंगे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। Consider the following statement regarding Kisan Suryoday Yojana. इस क्वेश्चन में आपसे किसान सूर्योदय योजना के बारे में पूछा जा रहा है और इसके रिगार्डिंग में अभी आपके पास ये दो स्टेटमेंट दे दिए गए हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट में बोला जा रहा है it is aimed at providing day time electricity to farmer, यानी कि ये जो योजना है किसान सूर्योदय योजना, इस योजना का जो मेन एम है यानी जो टारगेट आप कह सकते हो कि डे टाइम पर किसान को इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करना काम है। सेकंड स्टेटमेंट में बोला जा रहा है it is centrally sponsored scheme, यानी कि इस स्कीम को चलाने के लिए central government, union government fund provide करने का काम करती है, इसलिए बोला जा रहा है सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम। ठीक है, तो आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है, करेक्ट ऑप्शन को चूज करते हुए आपको बताना है। और वो कैसे करेंगे, आप सही स्टेटमेंट को चूज करेंगे तो सही स्टेटमेंट जोन से भी है उसके अकॉर्डिंग कोड डिसाइड होगा और उसके हिसाब से आप बता सकते हैं कौन सा आंसर सही है। ऑप्शन ए में आपसे बोला जा रहा है फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन बी में आपसे बोला जा रहा है सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन सी में आपसे बोला जा रहा है बोथ फर्स्ट एंड सेकंड दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, और ऑप्शन डी में आपसे बोला जा रहा है neither one not two. It means ये है कि ये दोनों ही स्टेटमेंट गलत है। तो करेक्ट स्टेटमेंट आपके अकॉर्डिंग क्या है, क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लीजिए। तो इस क्वेश्चन की अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो इसमें दोनों ही स्टेटमेंट आपको करेक्ट दे रखे हैं। अभी रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर ने एक स्कीम के बारे में अभी अनाउंस किया है जिसका नाम है किसान सर्व सूर्योदय योजना, और इस योजना के अंदर ये है कि डे टाइम यानी कि दिन के समय में किसान को इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की जाएगी। और ये जो स्कीम स्टार्ट की गई है ये गुजरात से स्टार्ट की गई है। तो यानी कि ये हुआ कि फर्स्ट स्टेटमेंट हमारा करेक्ट हो गया। अगर हम बात करें सेकंड स्टेटमेंट की तो हाँ, ये बात भी बिल्कुल करेक्ट है, ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। इसका मतलब ये हुआ कि सेंट्रल गवर्नमेंट, यानी कि आप ये बोल सकते हो कि सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर इसे एक नाम से और जाना जाता है यूनियन गवर्नमेंट, तो यूनियन गवर्नमेंट इसके अंदर फंड प्रोवाइड करने का काम करेगी और उस फंड के अकॉर्डिंग जो इसके इंप्लीमेंटेशन का काम करेगी वो स्टेट गवर्नमेंट करेगी। तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन सी हो जाता है। दोनों ही स्टेटमेंट फर्स्ट भी करेक्ट है और सेकंड भी करेक्ट है, तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन सी हो गया। With reference to Ramsar sites and the state to to which they belongs, consider following pairs. अब इस क्वेश्चन में आपके पास जो रामेश्वर साइट्स होते हैं, ठीक है, यानी कि वेटलैंड के बारे में आपने सुना होगा कि इंटरनेशनल लेवल पर वेटलैंड को एक तरह से रिकॉग्निशन देने के लिए रामेश्वर साइट्स को एक दर्जा दिया जाता है इंटरनेशनल लेवल पर। रामेश्वर ईरान के अंदर एक सिटी है जहां पे ये कन्वेंशन साइन हुआ था और उस कन्वेंशन के हिसाब से रामेश्वर साइट का दर्जा वेटलैंड एरिया को दिया जाता है। तो आपके पास इस क्वेश्चन के अंदर ये चार अलग अलग रामेश्वर साइट्स है और उससे जुड़ा हुआ जो स्टेट है उसके नाम है, ठीक है। तो आपको बताना है कि करेक्टली मैच कौन सा है, यानी कि आपको करेक्ट पेयर चूज, चूज करना है जिसके अंदर स्टेट का नाम और उसके साथ जो रामेश्वर साइट आपको गिवन है वो करेक्ट है। तो रामेश्वर साइड कौन सा करेक्ट है ये आपको चूज करना है। तो सबसे पहले फर्स्ट में आपसे बोला जा रहा है कि करबा, करबाटन वेटलैंड जो कि बोला जा रहा है बिहार के अंदर है। नेक्स्ट आपसे बोला जा रहा है आसान कंजर्वेशन रिजर्व और इसके बारे में लोकेशन के बारे में बोला जा रहा है ये हरियाणा के अंदर है। उसके बाद है समन बर्ड सेंचुरी और इसकी लोकेशन उत्तर प्रदेश में आपको बताई जा रही है। और फोर्थ है आपके पास रेणुका वेटलैंड और इसकी लोकेशन हिमाचल प्रदेश में बोला जा रहा है। ये फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और ये फोर्थ, फोर वेटलैंड दे दिया गया आपके पास और उसके सामने एक स्टेट मेंशन है। आपको चूज करना है कि वेटलैंड के अकॉर्डिंग क्या स्टेट आपको करेक्ट दे रखे हैं, तो करेक्ट पेयर जो भी आपको लगते हैं वो आपका आंसर होने वाला है। तो चूज करिए आपका करेक्ट आंसर क्या है। ऑप्शन ए के अकॉर्डिंग बोला जा रहा है कि फर्स्ट, थर्ड एंड फोर्थ जो है ये बिल्कुल करेक्ट आपको दे रखा है। ऑप्शन बी में आपसे बोला जा रहा है फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड ये करेक्ट दे रखा है, ठीक है। फर्स्ट ए में आपसे बोला जा रहा है फर्स्ट, थर्ड एंड फोर्थ बोला गया, बी में आपसे बोला जा रहा है फर्स्ट, सेकंड, थर्ड बोला जा रहा है और ऑप्शन सी में आपसे बोला जा रहा है फर्स्ट की जगह छोड़ करके यानी कि सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ जो है ये हमारा करेक्टली पेयर्ड है। अच्छा, ऑप्शन डी में आपसे बोला जा रहा है कि ये चारों ही लोकेशन जो दे रखी है आपको रामेश्वर साइड की, ये चारों ही करेक्ट है। तो आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है ये आपको चूज करना है। चलिए क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लीजिए। अगर हम अपनी कंट्री में रामेश्वर साइट की बात करें, क्या कौन कौन सी ऐसी वेटलैंड है जो हमारी कंट्री में जिसे रामेश्वर साइट का दर्जा या फिर आप कह सकते हो कि भाई आइडेंटिटी आइडेंटिफाई की गई है, वो कुछ इस तरह से है। ये हमारी कंट्री का मैप है, यानी कि इंडिया हमारी कंट्री का मैप है, जिसमें अंदर, जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि हमारी कंट्री के अंदर किस किस लोकेशन में कौन कौन सी वेटलैंड है और उस वेटलैंड के अंदर रामेश्वर साइट्स का दर्जा, ये यानी कि आप ये बोल सकते हो एज ए रामेश्वर साइट किस किस वेटलैंड को आइडेंटिफाई किया गया, वो कुछ इस तरह से है। ठीक है, तो पहले आप इस वीडियो को पॉज करके अच्छे से देख लीजिए कि कौन कौन सा है। ठीक है, अब आते हैं अपने क्वेश्चन पर। तो हमारे क्वेश्चन में जैसे बोला गया था कि आपको चार ऐसे, चार ऐसे आपको दे दिए गए थे कि रामेश्वर साइट। जैसे हम बात करें फर्स्ट, तो सबसे पहले आपसे बोला गया कि, कि करबाटल वेटलैंड, इसकी लोकेशन बिहार में। अभी रिसेंटली क्या हुआ है कि रामेश्वर साइट की जो लिस्ट होती है, जो इंटरनेशनल लेवल पे वर्ल्ड लेवल पर वेटलैंड होता है, उसके अंदर हमारी कंट्री से दो, दो वेटलैंड एरिया को इंक्लूड किया गया है। एक वेटलैंड एरिया करबाटल वेटलैंड जो कि बिहार के अंदर है उसे इंक्लूड किया गया है, यानी कि बिहार के बेगूसराय में एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक वेटलैंड है, हाँ, करबाटल वेटलैंड, जिसे इस साइट के अंदर इंक्लूड किया गया है, जिसकी लोकेशन आप इस तरह से समझ सकते हैं यहाँ पर। अच्छा, उसके बाद ये फर्स्ट हो गया, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि करबाटल वेटलैंड एरिया जो है ये बिहार के अंदर, इसकी लोकेशन यहाँ पर है, ये अभी इंक्लूड किया गया। इसके अलावा उत्तराखंड में एक आसान कंजर्वेशन रिजर्व है, इसे भी रामेश्वर साइट के अंदर इसे आइडेंटिफाई किया गया है। जबकि क्वेश्चन में आपसे ये बोल दिया गया कि भी ये जो आसान कंजर्वेशन रिजर्व है इसकी लोकेशन आपको कहां बता दिया गया था कि भी ये हरियाणा के अंदर है, जो कि गलत है। इसकी लोकेशन हरियाणा में नहीं है, बल्कि इसकी लोकेशन जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि इसे आइडेंटिफाई किया है रिसेंटली, तो उत्तराखंड के देहरादून में इसकी लोकेशन है। ठीक है, यानी कि आप ये बोल सकते हो कि भी ये जो आसान कंजर्वेशन रिजर्व है, ए सी आर लिख देता हूं मैं, ठीक है, ऐसा कंजर्वेशन रिजर्व है, इसे वेटलैंड एरिया के रूप में आइडेंटिफाई किया गया है, जिसकी लोकेशन उत्तराखंड में है, ना कि हिमालय हिमा, हरियाणा के अंदर है। ठीक है, तो क, तो सेकंड स्टेटमेंट जो हमारा वो आपको गलत दे दिया गया था, बाकी जितने भी हैं वो करेक्ट है। यानी कि आप ये बोल सकते हैं ये जो सम्मन बर्ड सेंचुरी है जिसके बारे में आपसे बोला गया कि ये उत्तर प्रदेश के अंदर है, हाँ ये बात बिल्कुल करेक्ट है। उसके अलावा आपसे बोला गया रेणुका वर्ल्ड वेटलैंड जो कि हिमाचल प्रदेश में है, ये बात भी बिल्कुल करेक्ट है। यानी कि फर्स्ट करेक्ट था, सेकंड में लोकेशन में गड़बड़ थी जो कि उत्तराखंड में है ना कि हरियाणा के अंदर। थर्ड एंड फोर्थ भी करेक्ट है, तो आप ये बोल सकते हो कि first third and fourth correct होने की वजह से ऑप्शन सी हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, अच्छा आप एक बार ये करना है आपको, आज आपके लिए क्वेश्चन ये भी होने वाला है कि आपको बताना है कि आपका, आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं उस स्टेट के बारे में बताना है कि भी वहां पे भी कोई वेटलैंड एरिया है, अगर वेटलैंड एरिया क्या उनको रामेश्वर साइट के रूप में उसे आइडेंटिफाई किया गया है, ये आपके लिए क्वेश्चन होने वाला है। तो मैप को अच्छे से देखिए और कमेंट में अपना आंसर जरूर बताइएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है सीवीसी के बारे में, यानी कि सेंट्रल विजिलेंस कमीशन के बारे में। क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, which of the following statement are correct regarding Central Vigilance Commission. इसके रिगार्डिंग में आपके पास ये फर्स्ट स्टेटमेंट है, उसके बाद ये सेकंड स्टेटमेंट और नीचे ये थर्ड स्टेटमेंट है। According to first statement, It advise various authority in central government organisation in planning, executing, reviewing, performing their vigilance work. यानी कि सतर्कता से रिलेटेड, विजिलेंस से रिलेटेड जो भी काम होते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के, अलग अलग जो उनके इंस्टीट्यूशन है, अथॉरिटी है, उसके अंदर उससे रिलेटेड प्लानिंग, एग्जीक्यूट करने में, उसको रिव्यू करने में और उसके रिफॉर्म करने में जो भी काम होता है उसको एडवाइस देने का काम सेंट्रल विजिलेंस कमीशन करता है। ये फर्स्ट स्टेटमेंट बोला जा रहा है। सेकंड स्टेटमेंट में बोला जा रहा है it is only responsible to the parliament. यानी कि सीवीसी की अगर हम बात करें, सीवीसी का मतलब है सेंट्रल विजिलेंस कमीशन की बात करें, तो ये सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट के लिए ही रिस्पॉन्सिबल है, उसी को ये जवाबदेही है इसकी। थर्ड स्टेटमेंट में बोला जा रहा है it it was set up on the recommendation of the K, इसका जो रिकमेंडेशन दी गई जिसके जिस कमेटी की, उस कमेटी के जो हेड थे के संथानम, के संथानम के रिकमेंडेशन के बाद, इस कमेटी के रिकमेंडेशन के बाद हमारी कंट्री में सीवीसी को स्टैब्लिश किया गया था। ठीक है, यानी कि आप ये बोल सकते हो कि एक कमेटी थी जिसमें के संथानम इसके हेड थे, जिन्होंने रिकमेंडेशन दिया कि हमारी कंट्री में सीवीसी जैसी एक इंस्टीट्यूशन होनी चाहिए जो कि विजिलेंस से रिलेटेड काम करे। ठीक है, तो ये तीन स्टेटमेंट है, आपको चूज करना है कि करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। ऑप्शन ए के अकॉर्डिंग फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन बी के according second and third statement correct है, और ऑप्शन सी में आपसे बोला जा रहा है कि थर्ड स्टेटमेंट सिर्फ करेक्ट है, और ऑप्शन डी में आपसे बोला जा रहा है फर्स्ट सेकंड थर्ड, यानी कि ये तीनों ही स्टेटमेंट कमेंट जो आपको दे रखे हैं बिल्कुल करेक्ट है सीवीसी के बारे में। तो आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है, आंसर चूज करिए। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो डी। डी का मतलब ये है कि ये तीनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। तो सीवीसी के बारे में थोड़ा डिटेल में जान लेते हैं। हमारी कंट्री में इसे इसे के संथानम ने नाइनटीन 1964 में एक रिकमेंडेशन दी थी कि हमारी कंट्री में सीवीसी होनी चाहिए, यानी कि सेंट्रल विजिलेंस कमीशन होना चाहिए। इनके रिकमेंडेशन के बाद इसे स्टेब्लिश किया गया था, और इसे जो स्टेब्लिश किया गया था उसे central vigilance commission act 2003 act के तहत इसे स्टेब्लिश किया गया। इसका मतलब आप ये समझ गए कि भी एक एक्ट पास करके इस इंस्टीट्यूशन को हमारी कंट्री में स्टेब्लिश किया गया। तो इसका मतलब ये हुआ ये स्टैचुरी बॉडी हो गई, स्टैचुरी स्टेटस स्टेटस है इस ऑर्गेनाइजेशन का। तो इसका मतलब ये हुआ कि भी आपकी जो थर्ड स्टेटमेंट है वो करेक्ट है। बाकी फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट की बात करें, यानी कि सीवीसी की अगर वर्क की बात करें तो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर जितने भी ऑर्गेनाइजेशन हैं, ठीक है, या जितने भी इंस्टीट्यूशन है, सबको एक तरह से विजिलेंस से रिलेटेड जो उनके काम होते हैं वहां वो एडवाइस देने का काम करती है कि किस तरह से वो करप्शन फ्री या विजिलेंट होकर के उस इंस्टीट्यूशन में काम हो सके, उसके लिए क्या प्लानिंग होनी चाहिए, क्या एग्जीक्यूट करना है, क्या रिव्यू करना है, उसके रिलेटेड ये एडवाइस देने का काम करती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि फर्स्ट स्टेटमेंट भी हमारा करेक्ट हो गया, फर्स्ट करेक्ट हो गया, थर्ड करेक्ट हो गया। बाकी सेकंड स्टेटमेंट में आपसे बोला गया कि सीवीसी जो होती है ये एक इंडिपेंडेंट बॉडी है और ये सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट के सामने ही ये रिस्पॉन्सिबल होती है, जवाबदेही होती है। ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ कि तीनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है, तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन डी हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. ये जो क्वेश्चन है आपका ग्लोबल हंगर इंडेक्स के बारे में और स्टेटमेंट कुछ इस तरह से है। According to first statement, India is ranked in the top 50 country in the global hunger index 2020। अभी रिसेंटली 2020 का ग्लोबल हंगर इंडेक्स, ठीक है, यानी कि जी एच आई अभी डिक्लेयर हुआ है, एक सामने आया है, जिसके अंदर ये बोला जा रहा है कि हमारी कंट्री टॉप 50 में, टॉप 50 हमारी कंट्री की रैंक है, उसके अंदर हम इंक्लूड किया गया है हमारी कंट्री को। फर्स्ट स्टेटमेंट बोला जा रहा है। सेकंड स्टेटमेंट में आपसे बोला जा रहा है Bangladesh is, is ranked far ahead of India in the latest gender parity ranking, यानी कि जेंडर पैरिटी की रैंकिंग की अगर बात करें तो बांग्लादेश जो कि हमारा नेबर कंट्री है वो हमसे ज्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है और उसकी रैंकिंग हम लोगों से अच्छी है, सेकंड स्टेटमेंट बोला जा रहा है। तब आपको बताना है कि इन दोनों स्टेटमेंट में से करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है, उसके अकॉर्डिंग अपना आंसर चूज करिए। ऑप्शन ए के अकॉर्डिंग फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन बी के अकॉर्डिंग सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है और ऑप्शन सी के अकॉर्डिंग बोथ फर्स्ट और सेकंड दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है। और ऑप्शन डी में आपसे बोला जा रहा है neither one not two, it means दोनों ही स्टेटमेंट गलत है। तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स को ध्यान में रखते हुए अपना आंसर बताइए, करेक्ट आंसर क्या है। तो इस क्वेश्चन की अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो अभी रिसेंटली ग्लोबल हंगर इंडेक्स सामने आया है जिसमें हमारी कंट्री की रैंक जैसा कि आप देख सकते हैं 94 है और बांग्लादेश की बात करें तो बांग्लादेश की रैंकिंग 75 है। तो आप ये समझ गए होंगे कि बांग्लादेश हमसे बेटर परफॉर्म कर रहा है इस फील्ड के अंदर। वो इसलिए कि लास्ट 20 ईयर यानी कि पास्ट 2 डेकेड यानी कि पिछले 20 सालों में बांग्लादेश हमसे बेटर इंप्रूवमेंट कर रहा है बहुत सारी फील्ड के अंदर, चाहे हम बात करें सोशल, पॉलिटिकल या हेल्थ, सैनिटेशन, फाइनेंशियल इंक्लूजन या वुमेन्स पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन, बहुत सारे फील्ड में बांग्लादेश ज्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है। आप लोगों को मालूम ही होगा कि भी इंडिया को, इंडिया के बाद बांग्लादेश के बारे में बोला जा रहा है ये वर्ल्ड में सबसे बेहतर जीडीपी को परफॉर्म करने वाली कंट्री में से एक है। ठीक है, तो वही जो फर्स्ट स्टेटमेंट में आपसे जो बोला गया कि भी हमारी कंट्री की जो रैंक है टॉप 50 में, टॉप 50 में तो हमारी रैंक नहीं है, तो इसका, इसका मतलब ये हुआ कि फर्स्ट स्टेटमेंट हमारा गलत हो गया। हमारी रैंक कितनी है, 94 है और बांग्लादेश की हमसे बेटर है 75। अच्छा, उसके बाद अगर सेकंड स्टेटमेंट की बात करें जिसमें आपसे ये बोला गया कि भी जो जेंडर पैरिटी इंडेक्स की अगर हम बात करें तो उस रैंकिंग के हिसाब से भी हम लोग बांग्लादेश से काफी पीछे हैं। बांग्लादेश की जो रैंकिंग है टॉप मतलब टोटल 154 कंट्री की अगर हम बात करें तो बांग्लादेश की रैंकिंग की अगर हम बात करें तो बांग्लादेश टॉप 50 के अंदर है और हमारी कंट्री की रैंकिंग है 112। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे भी हम पीछे रह गए हैं बांग्लादेश के कंपैरिजन में। तो यानी कि आप ये बोल सकते हो कि सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, फर्स्ट स्टेटमेंट गलत होने की वजह सिर्फ इतनी है कि हमारी कंट्री टॉप 50 में नहीं है बल्कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स में 94 रैंक पर है। अगर हम जेंडर पैरिटी इंडेक्स की बात करें तो उसके अकॉर्डिंग हमारी कंट्री की रैंक 112 है। ठीक है, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे उड़ान स्कीम के बारे में पूछा जा रहा है। क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, with reference to the Udan scheme consider the following statement. Udan scheme को ध्यान में रखते हुए ये आपके पास फर्स्ट स्टेटमेंट है, उसके बाद ये सेकंड और ये नीचे थर्ड स्टेटमेंट है। इन तीनों स्टेटमेंट में से आपको करेक्ट स्टेटमेंट चूज करना है। According to first statement, it envisages providing connectivity to the unserved and undeserved airport of our country. यानी कि हमारी कंट्री के अंदर जितने भी ऐसे एयरपोर्ट हैं जो कि अब काम पे नहीं है, कनेक्टिविटी के नाम पे अभी बंद हो गए हैं, उनको दोबारा से स्टार्ट करने के लिए, यानी कि जो बंद हो गए हैं एयरपोर्ट जहां पे कुछ काम नहीं हो रहा है, एविएशन सेक्टर से रिलेटेड कोई काम नहीं हो रहा है, उनको इम्प्रूव करने के लिए ये, ये उड़ान स्कीम को लाया गया है हमारी कंट्री में। दूसरे स्टेट में बोला जा रहा है it is under the agency of ministry of civil aviation. हमारी कंट्री में जो सिविल एविएशन मिनिस्ट्री है उसके अंडर में ये उड़ान स्कीम को स्टार्ट किया गया है। थर्ड स्टेटमेंट में बोला जा रहा है the scheme is operational for the period of ten year, यानी कि ये जो स्कीम है उड़ान स्कीम अगले दस साल तक, अगले दस साल के लिए वैलिड रहने वाली है। ठीक है, तो ये तीन स्टेटमेंट हो गए उड़ान स्कीम के बारे में। अब आपको चूज करना है कि कौन सा स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। ऑप्शन ए के अकॉर्डिंग फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन बी के according second and third statement correct है, और ऑप्शन सी में आपसे बोला जा रहा है फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, और ऑप्शन डी में आपसे बोला जा रहा है कि तीनों ही statement first second third all three statements are correct. तो आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है, चलिए आंसर को चूज करिए। इस क्वेश्चन के अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर ऑप्शन डी है। डी का मतलब यह है कि तीनों ही स्टेटमेंट फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। फर्स्ट स्टेटमेंट में आपसे बोला गया कि जो उड़ान स्कीम है हमारी कंट्री के अंदर जितने भी एयरपोर्ट हैं जो कि वर्किंग कंडीशन में नहीं है, उनको दोबारा से रिस्टोर करने के लिए, दोबारा से उनके वहां पे फंक्शनिंग हो, यानी कि दोबारा काम करना वो स्टार्ट करे, उसके लिए हमारी कंट्री के लिए कंट्री के अंदर ये उड़ान स्कीम को लाया गया है, जो कि बात बिल्कुल करेक्ट है। अगर हम बात करें सेकंड स्टेटमेंट की, तो सेकंड स्टेटमेंट में आपसे ये बोला गया कि ये मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के अंडर में ये उड़ान स्कीम लाया गया। बिल्कुल सही बात है। 2006 में इसे लॉन्च किया गया है और लॉन्च करने का मेन टारगेट यही है, उड़ान का मतलब ये उड़े देश का आम नागरिक, यानी कि हमारी कंट्री में हर किसी के लिए ये जो उड़ान स्कीम के तहत कि वो जो ट्रेवल करने का काम है वो एयर, एरोप्लेन, एरोप्लेन को भी यूज करके वो ट्रेवल कर सके, फ्लाइट को भी यूज करे, उसके लिए इस तरह का प्रोग्राम लाया गया हमारी कंट्री में। कहने का मतलब ये जो फेयर होता है, फेयर को कम कर करके कम करके आम लोगों तक भी ये सुविधाएं पहुंचे, इसलिए उड़ान स्कीम को लाया गया। तो सेकंड स्टेटमेंट भी करेक्ट है। अगर हम थर्ड स्टेटमेंट की बात करें तो ये जो स्कीम है अगले दस साल तक के लिए एक्टिव रहने वाली स्कीम है, यानी कि हमारी कंट्री में जितने भी एयरपोर्ट वगैरह है जो फंक्शन में नहीं है, जो बंद हो चुके हैं किसी भी वजह से, उसको दोबारा से रीस्टार्ट करके लोगों को अच्छे एक अफोर्डेबल प्राइस पर, फेयर पर एक फ्लाइट फ्लाइट की टिकट प्रोवाइड की जाए, इसके लिए स्कीम लाया गया और ये 10 साल तक, अगले 10 साल तक ये स्कीम वैलिड रहने वाली है। तो आप ये बोल सकते हो तीनों ही स्टेटमेंट आपको करेक्ट दे दिए गए। ठीक है, तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन डी हो गया। अब आपके लिए क्वेश्चन ये है कि जो सबसे पहले मैंने आपसे पूछा था कि रामेश्वर साइट के बारे में, वो क्वेश्चन तो आपके लिए रहेगा ही रहेगा, जिसमें आपने बताना है कि आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हो वहां पे कौन से वेटलैंड है वो आपको बताना है। इसके अलावा वेटलैंड के अंदर जो रामेश्वर साइट के रूप में जो आइडेंटिफाई किया गया उसका नाम आपको बताना है। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन आपके लिए ये है, हमारी कंट्री में जो सीवीसी है यानी कि सेंट्रल विजिलेंस कमीशन है, ये किस कमेटी के रिकमेंडेशन के बाद हमारी कंट्री में एग्जिस्टेंस में आई है, उस कमेटी का नाम बताना है, उसके हेड कौन थे ये आपको बताना है। अगर आपने वीडियो ध्यान से दिया, देखा है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप बहुत इजीली दे सकते हैं। तो दोनों क्वेश्चन का आंसर देना आप, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही है। पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों में से शेयर जरूर करिए और कुछ वीडियो जो आपके स्क्रीन पे आ रही है इन्हें देख करके आप रिवीजन कर सकते हैं। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।